हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं शाही chicken korma की रेसिपी, जो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ वन के जी चिकन लिया है और इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और ये मैंने चार मीडियम साइज़ की प्याज ली थी, जिसको मैंने स्लाइड्स में कट कर लिया है। ये लगभग 250 ग्राम प्याज होगी। और अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम 250 ग्राम ही ऑयल डालेंगे। तो यहाँ मैंने तीन बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है, जो लगभग 250 ग्राम है ऑयल। इसको गर्म होने देंगे ऑयल को।
देखिए तेल गरम हो गया है। अब इसमें हमें प्याज को डाल देना है और इसको हमें जब तक फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन कलर की नहीं हो जाती, इस पर गोल्डन कलर नहीं आ जाता, इसको फ्राई कर लेना है। तो अभी इसको हमें थोड़ा और फ्राई करना है। इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा जायफल का टुकड़ा, देखिए, और ऐसे ही चलाते रहना है। तो देखिए प्याज अच्छे से फ्राई हो गई है, गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेना है। इस तरीके से हमें निकाल लेना है।
और इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम या तो इसको मिक्सी में पीस लेंगे या फिर हाथ से ऐसे इस तरीके से थोड़ा क्रश कर लेंगे, मसल लेंगे। और ये हमने खड़े मसालों में दो तेज़पात के पत्ते, चार पाँच लौंग, पाँच हमने छोटी इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है। इसको हम इसी ऑयल में डाल देंगे जिसमें हमने प्याज को फ्राई करा था, उसी ऑयल में हमें डाल देना है। और गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर मीडियम टू हाई रखनी है। और अब इसमें चिकन डाल देना है। इस तरीके से हमें डालना है, सारा चिकन हमें डाल देना है। अब हम इसको खूब अच्छे से थोड़ा इस तरीके से चलाएंगे, खूब अच्छे से ऐसे ही हमें चलाना है। और अब इसमें हमें डालना है नमक। तो यहाँ मैंने एक छोटा चम्मच नमक डाला है और थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, छोटा आधा चम्मच के इतनी हल्दी डाल देना है। और इन सबको हमें खूब अच्छे से मिला लेना है। देखिए इस तरीके से चलाते हुए मिलाना है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अब इसमें हम दो चम्मच डालेंगे अदरक का पेस्ट और दो ही चम्मच हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट। और हमें यहाँ दो बड़े चम्मच डालना है दही। दही लगभग डेढ़ सौ ग्राम होगा, डेढ़ सौ ग्राम डालना है।
अब इसमें हम डेढ़ छोटे चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और दो छोटे चम्मच डालना है लाल मिर्च पाउडर। और ये हमने गरम मसाला पाउडर लिया है छोटा आधा चम्मच, इसको डाल देना है। और एक चम्मच हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक हमें ध्यान रखना है, हमने पहले भी डाला था एक चम्मच, तो टोटल हम यहाँ दो चम्मच ही नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार भी ऐड कर सकते हैं। इस बात को ध्यान में रखना है कि एक चम्मच हमने पहले डाला है नमक और एक चम्मच अब डाला है, तो टोटल दो चम्मच हो गया। और इसको इन सबको खूब अच्छे से मिला लेना है। थोड़ा सा पानी ऐड करना है और अब हम इसको ढककर पाँच से सात मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाना है। तो अब ये प्याज भी देखिए ठंडी हो गई है। अब इसको हम मिक्सी जार में डालेंगे प्याज को। और ये हमने
नारियल का बुरादा लिया है, देखिए इसको भी हमें मिक्सी जार में डाल देना है और थोड़ा सा हमें पानी डालना है।
एक कटोरी के इतना हमें पानी डालना है और इसका अब हमें पेस्ट बना लेना है, पीस लेना है। देखिए पिस गया है। और अब हम पाँच, देखिए सात मिनट हो गए हैं। अब इसको हम ढक्कन को खोल के देखेंगे और इस तरीके से हमें देखिए चलाना है इसको। अब इसमें थोड़ा पानी है और अब इसमें हमें ये पेस्ट डाल देना है जो हमने अभी पीसा है मिक्सी में, इसको डाल देना है और इसे खूब अच्छे से मिला लेना है, मिक्स कर लेना है इस तरीके से, खूब अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है।
अब हमें इनको खूब अच्छे से भून लेना है। तो इस तरीके से हमें भून लेना है, हाई फ्लेम पर भूनना है। तो देखिए कितने अच्छे से ये भुन गया है। आपको दिख रहा होगा ऑयल जो है वो ऊपर दिख रहा है आपको। तो ये खूब अच्छे से अब भुन गया है। तो अब हमें ये चेक करना है कि चिकन जो है वो गला है या नहीं। तो उसके लिए हमें एक पीस को निकालना है प्लेट में, चिकन के एक पीस को निकाल लेंगे प्लेट में और फिर उसको चेक करना है। देखिए इस तरीके से हमें चेक करना है। चिकन देखिए गल गया है, तब इसको हमें डाल देना है। और कितने अच्छे तरीके से हमारा चिकन जो है वो भुन गया है। पाँच से सात मिनट लगते हैं इसको भूनने में, खूब अच्छे से भुन जाता है। हाई फ्लेम पर भूनना है, मीडियम टू हाई फ्लेम रखनी है। अब इसमें हमें डालना है पानी। तो पानी हमें यहाँ ज़्यादा नहीं डालना है, एक कटोरी पानी डालना है। देखिए थोड़ा पानी डाला है, फिर इसको चलाएंगे और फिर इसके बाद हमें ये जो आधी कटोरी बचा है उसको भी डाल देना है। तो इस तरीके से हमें टोटल एक कटोरी पानी डालना है और इसे खूब अच्छे से चलाना है इस तरीके से। तो अब इसमें हमें ऐड करना है केवड़ा वाटर। तो उसको हमें एक चम्मच ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। तो देखिए एक चम्मच ही डालेंगे केवड़ा वाटर। अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं, नहीं तो रहने दें।
ऑप्शनल है ये, कोई ज़रूरी नहीं है। अब हमें इसको मिला लेना है। देखिए इस तरीके से मिलाना है। अब हमें इसको ढक देना है और दो मिनट तक लो फ्लेम पर ढककर पकाएंगे और उसके बाद हम इसको डिश आउट कर लेंगे। दो मिनट हो गए हैं। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा ये शाही chicken korma बनकर तैयार हुआ है और इसको अब हमें एक डिश में निकाल लेना है। बहुत ही टेस्टी बना है खाने में ये। आप भी इस तरीके से एक बार घर पर ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट्स में बताएं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.